Hi guys, good afternoon. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो गाइस, आज मैं अपना व्लॉग दोपहर को शुरू कर रही हूँ, इसीलिए मैंने गुड आफ्टरनून बोला, क्योंकि मैं किस लिए दोपहर को शुरू किया और सुबह क्यों नहीं किया, इसको जानने के लिए आपको मेरे व्लॉग में बने रहना पड़ेगा। तो मेरे व्लॉग को एंड तक देखिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। गाइस, फ्री है, फ्री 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 है, कोई पैसे नहीं लगता है, सब्सक्राइब कर लेना।
गाइस, मैं आज गाजर की हलवा बनाने की सोचा है, तो ये मैंने कैरेट को ग्रेट करके रख लिया है। और ये रही इलायची पाउडर। इलायची जब भी आप बनाओगे ना दोस्तों, इलायची पाउडर पहले से ही बना के नहीं रखना है, तो उसका जो है ना फ्लेवर चला जाता है। तो तुरंत उसी टाइम पे बना के करने से उसका जो है ना जो फ्लेवर है एनहेंस हो जाता है। और ये मैंने मिल्क रख लिया है फुल क्रीम का दोस्तों, फुल क्रीम का रखना है, फुल फैट का क्रीम का दूध लेना है गाजर का हलवा बनाने के लिए, तो बहुत बढ़िया हलवा बनता है। ये मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, जब जैसे ये बनाएंगे तो तब तक वैसे दिखाते जाऊंगी, पहले इसको ग्रेट करना पड़ेगा। सो गाइस, ये रही देसी घी, ये मेरी सासू मॉम ने बना के भेजा था हमारे साथ, तो ये अभी तक मैंने रखा हुआ है। इतना घी डालना है दोस्तों, जितना भी अपने मर्जी से थोड़ा सा घी डालो, ताकि ये घी में ही ग्रेट किया हुआ है ना ये वाली गाजर, इसको ना दम पे देना है। इसको अभी ये घी गर्म हो गया है तो इसको डाल के दम देना है इसमें घी में गाजर को। तो ये जब सारे घी में अच्छी तरह से पक जाएंगे उसके बाद दूध डालना है। चलिए ये प्रोसेस हो गया, इसको रख देते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर इसको अच्छे से मिलाएंगे घी में। अगर कम पड़ रहा है तो मुझे लग रहा है थोड़ा सा घी कम है, क्योंकि मेरा गाजर ज़्यादा है, तो और थोड़ा सा घी मैंने ऐड कर दिया। इसमें जितना आप घी ऐड करोगे, दूध ऐड करोगे, उतना रिच हो जाएगा आपका हलवा, लेकिन खाने में भी उतना ही टेस्टी लगेगा दोस्तों। चलिए इसको थोड़ी देर के लिए ना दम पे रख देते हैं, ये जैसे पक जाएंगे अपने आप में, तब इस आगे का प्रोसेस मैं बताऊंगी। साथ साथ में मेरा ये चाय भी पक रही है, ये देखिए अदरक वाली चाय, जिन जिन को पीना है वो आ सकते हैं ओमान और मेरे साथ चाय पीने के लिए। ये देखिए मेरा चाय भी बन गया साथ में।
सो गाइस अभी देखते हैं कहाँ तक मेरा गाजर दम पे रखा था तो कहाँ तक पका है। ये देखिए, ये कितना सारा डाला था मैंने, अभी इतना ही बचा है, यानी कि ये अच्छी तरह से पक गया है। ये देखिए, ये पूरा सॉफ्ट हो गए हैं और घी में ये सारा पक गया है। अभी टाइम है दूध डालने का। इस टाइम पे आपको क्या करना है, दूध डालना है। ये देखिए मेरा ये दूध है ना, एक कच्चा ही दूध डाल रही हूँ मैं। आपके पास अगर उबाला हुआ दूध है तो आप डाल सकते हो। ये देखिए ये वाला है मेरा, ये अलमराई का 2 लीटर का है दोस्तों ये, लेकिन हम लोगों ने आधा यूज़ किया है तो मैं इतना ही डाल रही हूँ। जितना ज़्यादा आप दूध डालोगे उतना आपका हलवा रिच बनेगा। दूध या मावा, खोया, कुछ भी जो भी बोलते हैं वो सब चीज़ें डालने से ना, खोया डालने से इतना ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर दूध आप डालोगे तो दूध में ही इसको पकाना पड़ता है अच्छी तरह से, जब तक ये दूध गाढ़ा नहीं होगा और खोया जैसा कंसिस्टेंसी नहीं आएगी जो मावा की, तो उस तब तक इसको पकाना पड़ेगा। तो ये बनता रहेगा। इसको गैस सिम पे रख के, ये देखिए गैस सिम पे रख के इसको चलाते रहना है, चलाते रहना है बीच बीच में, ताकि ये नीचे से जल ना जाए दोस्तों। तो चलिए अभी इसका जो प्रोसेस है अभी ज़्यादा लंबा पड़ेगा, जब बनेगा तो फिर मैं दिखाऊंगी। तब तक मैं अपना चाय एंजॉय करती हूँ। ये देखिए ये इसमें मैं अपना चाय पी लूँगी, चाय तब तक। गाइस अभी ये इतना गाढ़ा हो गया और थोड़ा सा गाढ़ा होना है इसको, जैसे कि ये मावे की तरह खोया खोया खवा रहता है ना, उसकी तरह होने के बाद चीनी मिलाना है इसमें, शक्कर मिला के करना है। और बीच बीच में आपको ना लगातार इसमें ना कलछी चलाते रहना चाहिए दोस्तों, वरना ये नीचे ना नीचे से जलने लग जाएगा दूध है ना, इसलिए तो आपको चलाते रहना पड़ेगा कलछी लेके। ये देखिए तो गाइस मैं इससे एक कप ये चीनी ऐड करने लगी हूँ। यहाँ की चीनी बहुत बारीक रहता है, ये देखिए, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। आपको जैसे जितना मीठा खा सकते हैं उसके हिसाब से आपको चीनी मिलाना पड़ेगा। आप देख के मिला लीजिए अपने टेस्ट के हिसाब से। किसी के घर में ज़्यादा खाते हैं, किसी के घर में कम खाते हैं, तो उस हिसाब से आप लोगों को ना
चीनी डाल के। फिर दोस्तों अभी चीनी डाल के इसको और पकाना पड़ेगा जब तक इसकी जो है ना वो हलवे वाली कंसिस्टेंसी नहीं आती है तब तक इसको पकाना पड़ेगा। और बीच बीच में ना हिलाते रहना है, नीचे जलना नहीं चाहिए। ये देखिए जैसे आप बाद में कलर आते जाएगा आपको जो है ना, ये देखिए हलवे, ये इसका गाजर का हलवे का कलर बाद में आएगा, जैसे जैसे ये पकता जाएगा ना चीनी में तब आते जाएगा। तो चलिए बनने के बाद मैं दिखाती हूँ। गाइस ये रही, ये बन रही है बिल्कुल, और थोड़ी सी देर है दोस्तों, जैसे इसकी कलर चेंज होती जाएगी, कढ़ाई छोड़ने लग जाएगी ना तो हो जाएगा ये। तो इसी स्टेज पे ना आपको ये ड्राई फ्रूट्स डालना है, कोई सा भी डाल सकते हैं आप लोग, आपके पास कौन सा है वो डाल सकते हैं। इसके बाद ये कुटी हुई इलायची का पाउडर डालना है दोस्तों, और अच्छे से मिला देना है। तो मिलाने से आपको जो ये अरोमा मिलता है ना इसका, वाह बहुत ही बढ़िया अरोमा मिलता है दोस्तों। ये ऑलमोस्ट बन चुका है, ये देखिए ये अभी कढ़ाई छोड़ने लग गया है, ये देखिए, ये देखिए ये कढ़ाई छोड़ रहा है, तो इसका मतलब है कि ये हलवा बन चुका है। ये ऐसे भी आप लोग दे सकते हैं या फ्रिज में स्टोर करके, जैसे जब भी चाहिए, जिसको गरम चाहिए उसमें उसको गरम करके दे सकते हैं, और जिसको ठंडा चाहिए वो ठंडा ही खा सकते हैं। और इसके बर्फ़ी भी जमा सकते हैं दोस्तों। ये देखिए अभी ये कढ़ाई छोड़ने लग गया, तो ये कढ़ाई भी मोटी है ना, तो इस अभी बंद करेंगे तो थोड़ी देर इसके, ये देखिए मैंने ऑफ कर दिया चूल्हा। ये बनता रहेगा, अभी पकता रहेगा थोड़ी देर, क्योंकि ऐसे ही हिलाते रहना चाहिए कलची को, क्योंकि ये कढ़ाई से ना फिर नीचे जलने के चांसेस रहते हैं। तो आप लोगों को थोड़ी देर हर 2-2 मिनट में थोड़ा सा कढ़ाई ठंडा होने तक करते रहना चाहिए दोस्तों। ये बन गई आज मेरा गर्मा गर्म गाजर का हलवा। ये देखिए ये है गाजर का हलवा। ये कढ़ाई पूरा छोड़ दिया। आज का मेरा प्रोसेस ख़त्म दोस्तों। ये इसको बनने में थोड़ा थोड़ा क्यों टाइम लगता है, ये बहुत टाइम मैंने एडिट कर करके छोटा दिखाया है। हिम्मत नहीं हारना है, ऐसे ही बनाते रहने से आपका हलवा है ना बहुत ही बढ़िया, जैसे हलवाई की तरह दुकान में जो भेजते हैं ना वैसे ही हलवा बनेगा दोस्तों।
गाइस आज सुबह सुबह मेरे घर में गेस्ट आ रहे हैं तो Gujarat से, तो इसलिए मुझे तो प्रिपेयर करना है डोसा। ये रहा सेजवान चटनी और ये गर्मा गर्म गाजर का हलवा और ये आलू की सब्जी और ये चाय। इतना मैं जब वो आएंगे तो परोसूंगी। आज मेरा नाश्ता ये है, ये बनाने वाले हूँ मैं अपने गेस्ट के लिए। और ये घी रखा है डोसा को लगाने के लिए। ये मैं बना रही हूँ डोसा, स्टफ्ड डोसा, तो बना के दे दिया ऑलरेडी उन लोगों को। अभी ये लोग खाने के लिए बैठे हैं। और ये बन रही है मेरी चाय। सो गाइस मेरा सारा नाश्ता रेडी हो गया था और ये लोग आ गए थे तो मैंने सबको ये सारा मैं परोस रही थी, तो ये लोग बैठ के
वो फतेह सिंह खन्ना भी तो है ना जो।
मीठा और चाहिए आपको?
खा रहे हैं।
नहीं बस मीठा कम।
गाजर का नहीं? <laughs> नहीं, आपको तो पता है मुझे, आप शुगर इनको भी है, आप नहीं खाते हो?
खाता हूँ।
चाय में चीनी डाल दो कि नहीं?
हाँ,
थोड़ा डाल।
सो गाइस ये है ना प्रगति ग्लास कोसंबा के प्रोडक्शन हेड हैं। आज ये हमारे घर आए हैं क्योंकि यहाँ पर आए थे तो हमने इनको बुलाया है अपने घर में। ये प्रगति कोसंबा प्लांट के प्रोडक्शन हेड हैं।
ये हम वहाँ पर आए थे तो आपके घर में बहुत अच्छे से खातिरदारी की, याद करते रहते हैं।
हाँ, नहीं नहीं
नहीं नहीं, इतने एक दिन के लिए भी ना घर का खाना मिला और thank you, आपने बहुत अच्छे से की। ये आके बोलते हैं कि नहीं उनके घर में गर्मा गर्म रोटी और सब्जी सुबह सुबह नहीं थी।
नहीं, ऐसा नहीं, वो तो बिल्कुल।
वो तो कभी भी हम जाते हैं तो साथ में ही खाता हूँ वैसे भी कई बार।
देखिए क्या है कि ये पूरा हमारा परिवार है।
हाँ जी,
मैं तो रात में आप नहीं रहते ना।
नहीं अभी सब लोग एक ही परिवार है, प्रगति का ही है सब।
हाँ, अभी यहाँ से कोई भी जाता है तो हमको लगता है मेरे घर से लोग आए हैं।
<laughs> हाँ जी। नहीं ये आके बहुत बोल रहे थे, नहीं सुबह सुबह ये हम लोगों को उधर होटल ज़्यादा ही नहीं था तो सुबह उन्होंने बुलाया, घर का खाना अच्छा मिला, ऐसे बोल रहे थे। तो आपकी बेटी कैसी है?
नहीं, एकदम ठीक है।
ठीक है ससुराल में?
मेरी बेटी ठीक है,
हाँ जी, वो शादी हुआ है ना इसलिए।
इधर इंडिया में है अपना।
हाँ जी, वो तो पता है मुझे, इनसे पता चलता रहता है आपके बेटे का भी और बेटी का भी, उसका भी शादी करने की आप सोच रहे हैं।
शादी करने की सोच रहे हैं अभी कोई।
मिलेंगी मिलेंगी, आजकल ज्यादा मतलब है ना लड़कियों का भी।
नहीं, लड़कियों का नखरा ज्यादा हो गया आजकल।
हाँ
नहीं सही में हमारे साइड भी बहुत है लड़कियों की, अभी मिलते नहीं है।
नहीं, आप मेरे साइड भी बहुत लड़कियां बेंगलोर में हैं, लेकिन वो बेंगलोर से जो है अपने अपने तरफ नहीं आना चाह रही हैं।
हाँ।
नहीं, ये चीज तो है, ये चीज।
ऊपर से
15-20 लड़कियां हैं। मेरी एक भांजी भी बंगलौर में रहती है।
हम्म।
नहीं, ऐसा है कि स्टार्टिंग में उनको अभी 10 लाख, 11, 12 लाख, 15 लाख की पैकेज चाहिए तभी हमारे साइड तो, हमारे साउथ की साइड तो बिल्कुल नहीं मिलते।
हाँ
हर कोई इंजीनियर रहना चाहिए, बहुत प्रॉब्लम है लड़कियों का मिलना।
सबको सैलरी चाहिए, अच्छा सैलरी होगा तो लड़की मिलेगी।
हाँ।
बंगला, गाड़ी और सैलरी, पहले से स्ट्रगल नहीं।
एक्सपेक्टेशन बहुत बढ़ गया है।
बहुत बढ़िया।
आदमी के पास ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, वो चाह बढ़ गया, वो इसलिए वो ज्यादा रिजेक्ट भी होता है।
और मदर फादर रहते हैं नॉर्थ में, लेकिन वो लड़कियां सब रहती हैं हमारे कास्ट की जो है बेंगलोर में।
हम्म।
<laughs> सही है।
पढ़ने के लिए गए होंगे।
हाँ, वापिस इधर आने के लिए तैयार नहीं होते।
पसंद आया है तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। गाइस, सब्सक्राइब के लिए कोई पैसे नहीं लगता है, फ्री है, फ्री फ्री फ्री, बिल्कुल फ्री है। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करना और उसमें ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करना है ताकि मेरी सारे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक भरपूर मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, खुश रहिए, खुशियाँ बांटें।